जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक बॉक्स पड़ा है जो कि है JBL के कंट्रोल 25-1 स्पीकर्स के पेयर का। ये जो स्पीकर्स हैं इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं जिम के अंदर, आपके कोई बेसमेंट में आपने म्यूजिक प्लेस बना रखा है वहाँ आप इनका यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इन्हें अपने टेरिस पर एक म्यूजिक सिस्टम के साथ में लगाना चाहते हैं तो वहाँ भी आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपका कैफ़े है या restaurant है तो ऐसी जगह पर भी ये जो स्पीकर्स हैं लगाने बहुत ज़्यादा सही रहते हैं। सो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको इन्हीं की डिटेल बताने जा रहा हूँ। इन्हें अनबॉक्स करेंगे, इनका डेमो देखेंगे, हमें कैसी क्वालिटी मिलती है, एंड जो भी ओपिनियन मेरा रहेगा इन्हें सुनने के बाद में वो मैं आपके साथ में भी शेयर करूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio Guruji, and audio Guruji channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपकी कुछ इस तरीके की पैकिंग के अंदर ही हमें आते हैं। आगे हमें ब्रांडिंग दी गई है JBL की एंड हमें इसका मॉडल नंबर मिल जाता है। यहाँ हमें इसका एमआरपी मिल जाता है जो कि है 54,198 रुपीज़, बट इसका जो बेस्ट प्राइस आपको मिलेगा वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। सो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा वरना आप वो वाला सेक्शन ही मिस कर देंगे जिसपे मैं आपको इसका प्राइस बताने जा रहा हूँ। जो प्राइस मैं आपको इसका बताऊंगा वो सच में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव प्राइस है। बाकी की कुछ खास जानकारी ऐसी बॉक्स में नहीं है, जो भी जानकारी है वो मैं आपको आगे चलकर वीडियो में साथ साथ बताता रहूंगा। तो चलिए इन्हें अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें क्या क्या मिलता है। तो यहाँ मैंने इसको पहले से ही काट दिया था एंड यहाँ से हम इसे ओपन कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर हमें ऊपर की तरफ ही एक इंस्ट्रक्शंस पेपर दिया गया है जिसमें कि सारी डिटेल बताई गई है कि आप इसे किस तरीके से माउंट करेंगे, कैसे यूज़ करना है, वायर कैसे लगानी है, एंड जो भी जानकारी है वो सभी इस पेपर पर हमें मिल जाती है। एंड यहाँ पर हमें एक ब्रोशर दिया गया है इसके स्पेक्स का एंड कुछ एप्लीकेशन से रिलेटेड जानकारी हमें यहाँ पर मिल जाती है। तो पेपर वर्क में हमें ये दोनों चीज़ें मिलती हैं। एंड यहाँ ऊपर थर्माकोल में ही इसे पैक किया गया है। तो यहाँ पर हम इसे निकालते हैं तो हमें एक माउंट मिल जाता है। तो आप इन स्पीकर्स को इन माउंट की मदद से कहीं पर भी माउंट कर सकते हैं। अगर आप इसे सीलिंग पर लगाना चाहते हैं, आप इसे किसी दीवार पर टांगना चाहते हैं, जिस भी तरीके से आप यूज करना चाहते हैं इन स्पीकर्स को, तो आप इन स्पीकर्स माउंट्स का यूज कर सकते हैं। एंड इस बॉक्स के अंदर हमें दो स्पीकर मिलते हैं, यानी कि पेयर मिलता है। सो माउंट भी हमें दो दिए गए हैं। तो चलिए मैं स्पीकर्स को बाहर निकाल लेता हूं, फिर आपसे मुलाकात करता हूं। सो फ्रेंड, यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की हमें हमारे स्पीकर्स की लुक मिलती है, बुकशेल्फ टाइप में हमें दिए गए हैं। एंड आगे की तरफ हमें मिल जाती है मेटल की ग्रिल एंड यहाँ पर हमें JBL का लोगो दिया गया है। एंड यहाँ अगर बात करता हूं मैं इसके इंक्लोजर की, तो प्लास्टिक के अंदर इन्हें बनाया गया है, वुडन में नहीं है, because इसे हम आउटडोर भी यूज कर सकते हैं। सो इसलिए हमें वुडन का इंक्लोजर नहीं मिलता है इसमें। एंड जो इंक्लोजर है वो पोर्टेड है, आगे की तरफ ही हमें वेंट हॉल मिल जाता है देखने को। एंड यहीं अगर इसकी बैक साइड पर देखते हैं तो यहाँ पर हमें दो स्क्रू दिए गए हैं जिस पर आप अपने स्पीकर्स वायर को कनेक्ट करेंगे। ये आप जो देख सकते हैं सर्कल, इसको रिमूव करने के बाद में आप इसे माउंट करते हैं। इसे माउंट करना थोड़ा सा मुश्किल है, काफी लोगों ने ये सवाल भी मुझसे पूछा है कि इन्हें माउंट कैसे करें, तो उसे मैं अलग से बताता हूँ। तो इन्हें किस तरीके से माउंट किया जाएगा ये इसके ऊपर मैं एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगा जिससे कि आपको पता लग जाए इसे कैसे माउंट करना है। एंड यहाँ पर नीचे आप देखेंगे तो हमें एक रेगुलेटर स्विच मिल जाता है। इन स्पीकर्स को अगर आप चाहें तो इंपीडेंस वाले एम्पलीफायर्स में भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप इन्हें वोल्ट वाले एम्पलीफायर्स पर भी यूज़ कर सकते हैं। उसका सिलेक्शन आप यहाँ से कर सकते हैं, बट अगर आप इसे ओम्स वाले एम्पलीफायर्स पर चला रहे हैं तो आपने यहाँ से कोई भी सिलेक्शन नहीं करना है, सीधा आपने सिर्फ वायर्स को कनेक्ट कर देना है, तो ये आपका इंपिडेंस पर ही काम करेगा। एंड यहाँ अगर मैं इसके ड्राइवर्स की बात करता हूँ तो ये टू वे स्पीकर्स हैं, जिसमें हमें एक 5.25 इंचेस का मिड बास ड्राइवर दिया गया है और एक हमें मिलता है क्वार्टर इंचेस का ट्विटर। एंड ये जो ट्विटर है ये हॉर्न टाइप डिजाइन किया गया है। एंड फ्रेंड्स ये जो स्पीकर्स हैं ये I P forty four rated हैं, सो आप इन्हें बिना किसी डर के आउटडोर भी यूज कर सकते हैं, यानी कि ये वाटर रेजिस्टेंस स्पीकर्स हैं। सो आप अगर इन्हें ऐसी जगह पर भी लगा रहे हैं जहां पर बारिश आने पर इन पर पानी पड़ेगा तब भी खास चिंता की कोई ऐसी बात नहीं है। एंड jbl कुछ एक्स्ट्रा एसेसरीज भी प्रोवाइड करता है जो कि ऑप्शनल है, उन्हें आप अलग से खरीद सकते हैं। उन एसेसरीज का यूज करने से जो इसकी I P forty four rating है वो बदलकर I P fifty five हो जाती है। एंड फ्रेंड इनमें आपको 60 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। साथ ही हमें इस पर 100 वॉट्स की पावर हैंडलिंग मिल जाती है एंड इसमें हमें 90 डीबी की सेंसिटिविटी के साथ में 110 डीबी का मैक्सिमम एसपीएल देखने को मिलता है। ये जो स्पीकर्स हैं फ्रेंड्स ये 100 इंटू हंड्रेड डिग्री तक के एरिया को कवर कर सकते हैं। सो आप इन्हें वर्टिकल भी यूज कर सकते हैं या फिर आप इन्हें हॉरिजेंटल भी यूज कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स अगर मैं अपनी बात करता हूं तो इन स्पीकर्स का यूज मोस्टली जो मैं करता हूं वो मैं जिम के सेटअप्स के अंदर करता हूं या फिर restaurant के अंदर ही करता हूं। सो चलिए कुछ डेमोज देख लेते हैं इनके, जिससे कि आपको थोड़ा सा अंदाजा मिल जाएगा कि इनकी जो आउटपुट है वो किस तरह की हमें मिलती है। यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट डेमोज नहीं दे सकता हूँ, सो आप अगर इसके और डेमोज देखना चाहते हैं तो वो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो के अपलोड होने के बाद में मैं इसके कुछ डेमोज वहां पर भी डाल दूंगा। तो अभी के लिए फिलहाल ये जो डेमोज मैं आपको दे रहा हूँ आप इनका यूज करें। एंड अगर आप हेडफोन्स का यूज करते हैं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, जिससे कि आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे इसकी आउटपुट हमें किस तरह की मिलती है।
ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਜੱਟਾ ਆ ਬੰਬ ਆ ਗਿਆ ਬੰਬ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ ਮੁੰਡੇ ਕਹਿੰਦੇ।
तोड़ के क्यों सुबह को सताओ रे।
ਰਿਹਾ ਨੀ ਹੋਣੇ ਐਤਬਾਰ, ਏਦਾਂ ਨੀ ਚੱਲਦੇ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣੀਏ।
ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਭਰ ਆਈਆਂ ਨੀ, ਕਿਉਂ ਗਲ ਚੋਂ ਲਾਉਣ ਨੂੰ।
ਸੋਹਣਿਆ ਨੀ ਹੋਣਗੇ ਖੜਾਕੇ ਬਿੱਲੋ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਘੁੰਮਣਾ ਮਤਾਂ ਨੀ ਕਰਦੇ।
तो फ्रेंड यहाँ पर अभी हमने इसका डेमो भी देखा है, आपने भी सुना है, हेडफोन लगाए होंगे तो ज़रूर पता लगा होगा आपको कैसा लगा है इनके डेमोज को सुनने के बाद में, ये कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। एंड अपना ओपिनियन मुझे ज़रूर बताया करें कमेंट कर कर, जिससे कि मुझे पता लगता रहेगा अगर मैं कुछ गलती कर रहा हूँ या मैं कुछ और एड ऑन कर सकता हूँ इसमें, जिससे कि आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिल सके किसी भी प्रोडक्ट के बारे में। तो अपना रिव्यू ज़रूर किया करें हर एक वीडियो में कमेंट के जरिए। एंड यहाँ अगर मैं अपनी बात करता हूँ तो इसकी जो आउटपुट है वो काफ़ी अच्छी मिली है। एक 5.25 इंचीज के मिड बास ड्राइवर होने के बावजूद भी जो बेस की क्वालिटी है, यानी कि जो लो एंड मुझे मिला है वो भी काफ़ी ज़्यादा सही मिला है इसमें, और जो हाइज है वो भी काफ़ी अच्छी मुझे मिली है। बट यहाँ पर एक चीज़ है जो मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा कि अगर आप इन्हें अपने होम थिएटर सेटअप में इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से ऐसा ना करें। इन स्पीकर्स के अंदर जो परफॉर्मेंस मिली है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिली है, बट यहाँ पर मुझे जो वोकल्स है वो बहुत ज़्यादा लाउड मिले हैं इसके। अभी वो रिकॉर्डिंग में आपको पता लगा है या नहीं लगा I don't know, but जो मुझे महसूस हुआ है वो चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा। एंड साथ ही इसमें जब वॉल्यूम को तेज़ किया जाता है तब एक अच्छी परफॉर्मेंस हमें मिलनी शुरू होती है, बट अगर वॉल्यूम को हम डाउन रखते हैं तो जो इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक वगैरह है वो बहुत कम हमें सुनाई देता है। सो, ऐसी कंडीशन में हम इनकी प्लेसमेंट वहीं करें जहां पर हमें लाउड म्यूजिक चाहिए तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड इसी वजह से इन स्पीकर्स का जो यूज़ है वो हम सिर्फ एडिटोरियम्स वगैरह में करते हैं या फिर जिम में करते हैं। ऐसी जो जगह होती है जिनमें लाउड म्यूजिक ज़्यादा चलता है तो ऐसी जगह पर ही हम इनका यूज़ करते हैं। सो, मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप इन्हें घर के लिए यूज़ ना करें तो ज़्यादा बेटर है। एंड फ्रेंड्स, इसका एमआरपी मैंने आपको बताया था और साथ ही मैंने कहा था इसका प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। सो अगर आप इसे हमसे परचेज करते हैं तो अभी कुछ टाइम के लिए आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट इस पर दिया जाएगा। ऑल ओवर इंडिया आप इन्हें मंगवा सकते हैं, शिपिंग अवेलेबल है, बट आपको शिपिंग कॉस्ट जो है वो अलग से पे करनी पड़ती है। अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें टाइम टू टाइम। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी हम प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी देते रहते हैं, जो यूज्ड आइटम्स हैं वो भी वहां डलती हैं और भी कई जानकारी आपको वहां पर मिलती रहेगी। सो आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। एंड इस वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा। आप स्वस्थ रहें एंड मस्त रहें। मैं फिर से मिलूंगा नई वीडियो के अंदर। जय हिंद दोस्तों।